हेलो गाइज वेलकम यू आल माई नेम इस लामे नसीम को फाउंडर ओफ मेरे वाले नोट्स और आज का जो हमारा वीडियो इसमें हम लोग थर्मो डैनिमिक्स को डिसकस करेंगे मेकेनिकल के लिए ये भी important subject है मैंने जितने भी वीडियोज बनाएंगे सारे के सारी highly weightage videos हैं मतलब highly weightage subject मैंने उसमें consider करें because engineering, mechanics, machine design इन सब पर वीडियो बनाने कोई फाइदा नहीं है ये लोग low-weighted subjects हैं इनको आपको उसी हिसाब से पढ़ना रहता highly-weighted subjects हमारे कौन कौन से thermodynamics, strength of material, fluid mechanics, theory of machine, mathematics ये सारे highly-weighted subjects हैं इनको मैंने सुचा कि आपके साथ अच्छे से discuss करना चाहिए वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि मेरा एक telegram group है मेरे वाले notes के नाम से आप group पर जाईए, join कर लीजे वहाँ पर आपको बहुत सारे subject के free of cost notes मिल जाएंगे, short notes मैं provide करती हूँ और मेरे साथ directly connect हो सकते हो मैं आपको गाइड कर सकती हूँ, आप अपने questions पूछ सकते हो आपको कोई questions जैसे फस गया, कोई numerical है आपको नहीं आ रहा है आप easily वहाँ पर जाके पूछ सकते हो, मेरे से बात कर सकते हो चले शुरू करते हैं, thermodynamics को समझते हैं कि कैसा weightage है इसका gate और EAC में, तो मैंने कुछ years लिये हैं, आप मेरे पुराने viewers हो तो जानते हो, कि मैं 16, 17, 18, 19 का weightage देख के चल रही हूँ उसके बाद आपको बता रही हूँ कि कितना weightage 2021 में होने वाला है, तो set 1 में 9 marks की आई थी, and set 2 में 10 marks की thermodynamics आई थी, देखे, thermal engineering की मैं बात नहीं कर रही हूँ, मैं सिर्फ thermodynamics की बात कर रही हूँ, okay, gate में तो refrigeration, IC engine, इसके सारे questions combine होते हैं, तो EAC में अगर मैं बात करूँ, तो मैं सिर्फ thermodynamics की बात करूँगी, okay, समझ जाओगे आप, set 1 and set 2 तो 2017 में देखेगा, 11 marks की आई, and set 2 में 10 marks की आई, 18 में, set 1 में 8 marks की आई, and set 2 में 11 marks की आई, 2019 का जो paper conduct हुआ, उसमें set 1 में 11 marks की आई, and set 2 में 8 marks की, तो आप यहां से अंदाजा लगा सकते हो, कि maximum time 11, 11, 11, 10, 10, okay, तो maximum time 10 to 11 के बीच में thermodynamics पूछी गई है, तो 2021 में भी chances है, कि 10 to 11 के बीच में, मतलब 9 to 12 कर लिजे से, 9 to 12 के बीच में आपको thermodynamics मिल जाएगी, हो सकता है 10 marks की पूछ लिजाए, हो सकता है 9 marks की पूछ लिजाए, या हो सकता है कि next year 12 marks की भी thermodynamics आई, अब अगर gate के papers की बात करें, तो मैंने कई सारे years के papers देखे, analyze करा, तो मुझे ही यह पता चला, कि power cycle से questions पूछेगा है, मैं इसकी बात कर रही हूँ कि इसमें जो भी questions आए, power cycle से maximum questions आए, heat and work से question पूछा गिया है, first law and second law of thermodynamics से question पूछा गिया, entropy से, psychometry से question आए, सिर्फ gate की बात अभी मैं कर रही हूँ, refrigeration से question आए, properties of pure substance, important है, इससे काफी questions आए वे, okay, और compressibility, तो यह topic thermodynamics के ऐसे topic है, जिन पर आपको ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए, आपको ज़्यादा question solve करने चाहिए, ज़्यादा मेहनत का मतलब, यह नहीं होता है कि बार बार उसी को पढ़ना चाहिए, ज़्यादा मेहनत का मतलब होता है, उसमें number of questions increase करिए, आपने gate previous year लगा लिया, it's okay, यह सी previous year लगाया, it's okay, फिर आप और इसमें questions discuss करो, मतलब test series के questions इसमें add करो, test series के questions लगाओ, उसके बाद कुछ questions, जो made easy and ace, कुछ extra books से books देते हैं, अगर आपको चाहिए, तो आप मेरे group पे आईएगा, वहाँ पर मैं share कर दूँगे आपके साथ वो questions, वो conventional questions होते हैं, concept आपके उससे build होंगे काफी अच्छे, उन questions को आप लोग लगाईए, तो आपको इस particular topics में महनत ज cycles की बात कर रही हूं, सिफ basic thermodynamics से 17 में 8 to 10 मार्क से question आए, 2018 में 8 to 10 questions आए, it means 16 to 17 मार्क की thermodynamics 2017 में पूछी गई है, 17 की paper को लेके मैं बहुत जादा sure नहीं हूँ के 8 questions थे, 10 questions थे, इसलिए मैंने range रखी है, 18 में मुझे पता है, 14 questions पूछे गए थे, it means 28 मार्क की thermodynamics पूछी गईती, basic, okay, 2019 में 8 questions आए, 16 मार्क की हो गई, 2020 में थर्मो से सिफ 3 questions पूछे गई, 6 मार्क की thermodynamics आई, मगर अगर आप इसमें power plant भी add कर दो, तो power plant 16 मार्क की आई, REC 11 मार्क की आई, इसे इंजन 6 मार्क की मैं 2020 की बात कर रही हूं, तो इन सब को जो अगर आप add कर दो power plant होता है, basic thermodynamics होती है, IC engine होते है, power cycles होती है, refrigeration and air conditioning होती है, ओके, तो इतने सारा subject मिला के 50 to 60 मार्क का आप से thermal engineering पूछी जाती है, अभी मैं सिर्फ thermodynamics की बात कर रही थी, इसलिए मैंने अलक से thermodynamics के questions आपको दिखा है, तो आप thermodynamics समझ गए, thermal engineering भी आप समझ गए, किस सरीके से आपको तयारी करनी है, I hope आपको ये वीडियो समझ आई होगी, जितना भी मैंने analyze करके आपके सामने लिखा, वो important है, इन topics पर ध्यान रखिएगा, जब thermodynamics पढ़ना start करिएगा, तो इन topics पर जादा emphasize करिएगा, ये ज ये चैनल पर नहीं है, एक चैनल है, अबदुल सर का, Will Academy, Will Academy पर आप जाओ, YouTube चैनल है, वहाँ पर आपको free of cost, fluid mechanics के सारे modules free of cost मिल जाएगे, आप अच्छे से तयारी कर सकते हो, मेरे वाले notes की group पर आके आप इसको पढ़ने के बाद आपकी जो queries है, आपके जो questions है, वो मेरे स और इस वीडियो को like करना बिल्कुल मत भूलेगा, subscribe करिएगा, share कर दीजेगा, मैं आपसे मिलूंगी next video में, next video में हम लोग कुछ और important topics आपके लिए ले के आएगे, तब तक के लिए thank you so much